गुड इवनिंग प्यारे बच्चों, DP Singh classes Prayagraj में जो गोल्डन और प्लेटिनम वेरी इंपॉर्टेंट टेस्ट चल रहा है, अभी जो 15 नंबर का जो टेस्ट हुआ था, टेस्ट नंबर 15, उसका फिजिक्स का क्वेश्चन सॉल्व कराया जा रहा है, जिसमें कि दो वीडियो में 30 क्वेश्चन का सॉल्यूशन ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। I hope उसको आप लोग देख चुके होंगे। जो क्वेश्चन आपके गलत हुए हों उसका आप एनालिसिस कर चुके होंगे। 15 क्वेश्चन और रह गए हैं आज 31 नंबर से लेकर के और 45 नंबर तक सारे क्वेश्चन आज सॉल्व करा दिए जाएंगे। तो आज के वीडियो में टोटल सारे क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाएंगे। जो क्वेश्चन आपके गलत हुए हों उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा, उसको सॉल्व कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा, जिससे कि आगे फिर आपका मिस्टेक ना हो और एग्जाम में इसका आपको बेनिफिट मिले। ओके, और प्यारे बच्चों, इस समय धीरे-धीरे आपका एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, तो जरा सा भी मन में डिप्रेशन नहीं लाना है, टेंशन नहीं लाना है। आप अपना फ़र्ज पूरा कीजिए, क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, रेगुलर टेस्ट दीजिए। टेस्ट में भी पूरी ईमानदारी होनी चाहिए। जो आप पढ़ चुके हैं उसका रिवीजन कीजिए। अगला देखो, अगला जो टेस्ट होने जा रहा है वो क्या फ़ायदा है उस टेस्ट से। जो 16 नंबर का जो टेस्ट है, टेस्ट नंबर 16, वो रिवीजन टेस्ट है। जितने अभी तक आप पढ़ चुके हैं, जितना रिवाइज, अ, टेस्ट दे चुके हैं, वो कंप्लीट फिर से रिवीजन टेस्ट एक होने जा रहा है। वो सारा सिलेबस आएगा। आप उसी बहाने एक एक पेज फिर सारे मैकेनिक्स का है, मॉडर्न है, जनरल पैरामीटर है, इलेक्ट्रिसिटी, आप देखोगे पेज पलट पलट के। जितनी बार आप पेज पलट के देखोगे उतना और तैयार होगा, नए नए कॉन्सेप्ट आपको मिलेंगे। ठीक है प्यारे बच्चों, इसलिए मन में टेंशन नहीं लाना है, डिप्रेशन नहीं लाना है, मन को प्रसन्न रखते हुए पढ़ाई कीजिए, क्योंकि आपका त्योहार आने वाला है। उत्सव मनाइए, एग्जाम का उत्सव, क्योंकि अगर आपका एग्जाम ना हो, परीक्षा ना हो, तो फिर सिलेक्शन नहीं होगा। इसलिए एग्जामिनेशन को लेके जरा सा भी मन में टेंशन नहीं रहना चाहिए। उत्साहित होकर एग्जाम दीजिए, निश्चित है आप अपने सपनों को पूरा करेंगे। लेकिन पढ़ाई में पूरी ईमानदारी रखिए प्यारे बच्चों, मेहनत कीजिए, खूब क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 31 नंबर क्वेश्चन, ये स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है और आप देख रहे हो कि 31 नंबर जो क्वेश्चन है, गोल्डन Platinum टेस्ट 15 का, फिजिक्स का, जिसका सिलेबस था whole electricity, electrical conduction, simple circuit, capacitance, और इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल। तो आप देखो गॉस थ्योरम का ये क्वेश्चन है, statement 1, a point charge Q is kept at the center of a closed symmetrical body with identical faces, n identical faces इसमें है, है ना। Electric flux linked with each face is equal to Q upon n epsilon naught. तो प्यारे बच्चों गॉस थ्योरम कहता क्या है? गॉस थ्योरम ये कहता है कि किसी भी क्लोज रीजन में जिसमें n फेस हैं, जो Q चार्ज रखा है, तो टोटल जो फ्लक्स होगा गॉस थ्योरम से वो कितना होगा? Q अपान एक्साइलम नॉट होगा। Total, total Q upon epsilon naught होगा, गॉस थ्योरम कहता है। अब कह रहा है कि वो जो क्लोज सरफेस है उसमें एन फेस है, तो ईच फेस से कितना फ्लक्स लिंक करेगा? तो ईच फेस से जो फ्लक्स होगा, है ना, ईच फेस से, तो एन से क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा। तो ये देखा जाए तो सही दिया है, देख लो, ईच फेस से linked flux Q upon N epsilon naught एकदम सही दिया है। स्टेटमेंट 1 क्या है? करेक्ट है। स्टेटमेंट 2 क्या है? From Gauss law net flux through any close surface is sigma Q enclose upon epsilon naught. तो गॉस थ्योरम कहता क्या है कि किसी भी क्लोज रीजन में अगर टोटल फ्लक्स पता चल जाए, है ना, और उसमें एक्साइलन नॉट से डिवाइड कर दीजिए, टोटल चार्ज पता चल जाए, एक्साइलन नॉट से डिवाइड कर दीजिए तो पूरा फ्लक्स आ जाता है। तो इस तरह से देखा जाए तो स्टेटमेंट 1 भी सही है, स्टेटमेंट 2 भी सही है। Statement 1 is true, statement 2 is also true, A option सही है। गॉस थ्योरम का क्वेश्चन है, जो गॉस थ्योरम आप लोग जानते हो, जिसका नॉलेज आपको है, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट जो है वही इसको स्टेटमेंट के फॉर्म में लिख दिया है। तो स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 दोनों करेक्ट है। यह 32 नंबर क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Two metal sphere, one of radius r and other of radius 2r respectively, have the same surface charge density. Sigma दोनों का सेम है surface charge density. Both are, uh, brought in contact, दोनों को कांटेक्ट में लाया और फिर सेपरेट कर दिया, टच करा के उनको हटा लिया, या कह सकते हो कि दोनों को वायर से कनेक्ट कर दिया, एक ही बात होता है। What will be the new surface charge densities? तो है क्या, दोनों की सरफेस चार्ज डेंसिटी पहले सिग्मा है, अब बाद में टच करा के जब हटा लोगे तो चार्ज उसमें रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा पोटेंशियल को सेम करने के लिए। तो उस पर अब आप फाइनल चार्ज निकालना पड़ेगा, फाइनल चार्ज निकाल दोगे तो फिर एरिया से डिवाइड कर दो, new surface charge density sigma आ जाएगा, है ना। तो ये सब इस टाइप का तो क्वेश्चन एनसीईआरटी में खूब दिया है। तो दो स्फेयर है, एक स्फेयर है जिसका रेडियस are है, दूसरा स्फेयर है जिसका रेडियस टू आर है। तो आप ये बताओ कि इसका एरिया कितना होगा? क्या स्फेयर है ना, तो इसका एरिया होगा फोर पाई आर स्क्वायर, और इसका एरिया होगा फोर पाई और रेडियस टू आर है, टू आर का स्क्वायर, तो ये आ गया सिक्सटीन पाई आर स्क्वायर, इसका एरिया पता चल गया, सरफेस एरिया। ओके, इसके बाद देखो तो इसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, इसका भी सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा है, यानी इस पे चार्ज है क्यू वन और इस पे चार्ज है क्यू टू। तो क्यू वन कितना है प्यारे बच्चों, charge equal to sigma into surface area, sigma में सरफेस एरिया से मल्टीप्लाई कर दो तो पूरा चार्ज आ गया, तो आ गया four pi R square into sigma, इसका चार्ज पता चल गया। इसका चार्ज देखना है तो इसके एरिया में सिग्मा से मल्टीप्लाई कर दो तो आ गया sixteen pi R square into sigma, दोनों का चार्ज, इनिशियल चार्ज पता चल गया। अब अगर हम टोटल चार्ज देखें तो कितना आ गया, दोनों का सम कर लो, टोटल चार्ज दोनों का सम कर लो, तो सम करोगे तो सिक्सटीन और फोर मिलके twenty pi R square into sigma, ये आ गया पूरे सिस्टम का टोटल चार्ज। अब जब दोनों स्फेयर को प्यारे बच्चों आप टच करोगे या वायर से कनेक्ट कर दो, अब, अब इनको कनेक्ट कर दो, ओके, तो इस पे चार्ज क्यू वन से हो जाएगा क्यू वन डैश, इस पे चार्ज हो जाएगा क्यू टू से क्यू टू डैश, या तो टच करा के हटा लो, एक ही बात है। तो क्यू वन डैश से अब क्यू टू डैश हो गया, Q one dash Q two dash हो गया, तो यही चार्ज अगर हम लोग का निकल जाए तो अब कह रहा है कि इस दोनों का अब न्यू सरफेस चार्ज डेंसिटी कितना हो जाएगा। तो भाई जब न्यू चार्ज हमको पता चल जाएगा तो हम एरिया से डिवाइड करके सिग्मा वन डैश और sigma one two, sigma two dash हम लोग क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। तो अब ये हम लोग को जानना है कि फाइनल चार्ज हम निकालेंगे कैसे। तो वायर से टच कराने के बाद से इनका जो फाइनल चार्ज होगा वह इक्विलिब्रियम पोजीशन पे उनके रेडियस का रेशियो होता है, और रेडियस are और टू आर दिया है, तो फाइनल चार्ज का रेशियो अगर हम लोग देखें, है ना, final charge Q one dash और क्यू टू डैश का रेशियो सीधे सीधे इनका रेडियस का रेशियो होगा, और रेडियस दिया है आर और क्या दिया है टू आर, तो यहाँ से रेशियो आ गया कितने का, वन और टू का रेशियो आ गया। अब यहाँ से हम लोग क्यू वन डैश अगर निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। क्यू वन डैश का रेशियो है वन अपान दोनों का sum three into total charge Q, है ना, और टोटल चार्ज देखो है कितना, टोटल चार्ज है twenty pi R square sigma, तो ये हो जाएगा twenty pi R square sigma upon three. तो जब पहले वाले स्फेयर का फाइनल चार्ज आ गया तो इसका अब कितना <clears throat> अब इस पे कितना सरफेस चार्ज डेंसिटी हो जाएगा, तो इसका जो चार्ज आया इसके एरिया से अब आप क्या कर दो, डिवाइड कर दो, और चार्ज कितना आया twenty pi r square sigma upon three, और एरिया कितना है प्यारे बच्चों आप देख लो, एरिया है फोर पाई आर स्क्वायर, इसे डिवाइड कर दो तो आ गया four pi r square, four pi r square से तो देखो तो ये कट गया, फोर से ये भी कट के कितना आ गया फाइव आ गया, तो आ गया five sigma upon three, five sigma upon three इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी आ गया। अब इसी तरह से आप फाइंड कर लो क्यू टू डैश, सेकंड वाले स्फीयर का फाइनल चार्ज, जब क्यू टू डैश फाइंड करोगे तो ये हो जाएगा रेशियो देखो है टू, टू अपान दोनों का sum three into total charge Q, तो ये आ गया टू अपान थ्री, और टोटल चार्ज तो यही है ना twenty, twenty pi r square sigma और अपान है ना, हाँ इतना आ गया ये, यानी ये कितना आ गया forty upon three pi r square into sigma, इसका चार्ज आ गया। बोलो two upon three into Q, Q का वैल्यू रख दिया, <clears throat> ये अपान यहाँ नहीं रहेगा। तो इस तरह से जो क्यू टू डैश आ गया, ये आ गया forty upon three pi sigma r square. अब इसका क्या करो, सिग्मा टू फाइंड कर लो, बाद वाला चार्ज सरफेस चार्ज डेंसिटी, तो क्यू टू डैश में इसके एरिया से डिवाइड कर दो, तो आ गया forty pi sigma r square upon three, और इसका एरिया कितना है आप देखो, इसका एरिया, इसका एरिया है sixteen pi r square sigma है ना, sixteen pi r square, sixteen pi r square, sigma नहीं रहेगा यहां पर, अब <clears throat> इसको कैंसिल कर लो, ये आ गया फाइव, ये आ गया टू, पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कट गया, और ये आ गया फाइव अपान सिक्स सिग्मा। तो पहले वाले स्फेयर का सिग्मा आ गया, दूसरे वाले स्फेयर का सरफेस चार्ज डेंसिटी आ गया, पहले वाले स्फेयर का आ गया पाई फाइव अपान थ्री सिग्मा, दूसरे का आ गया फाइव अपान सिक्स सिग्मा। दोनों को टच कराने के बाद, दोनों को वायर से कनेक्ट करने के बाद, तो इसको बोलते हैं चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन वायर से कनेक्ट करने के बाद, या कह सकते हो दोनों को टच कराने के बाद। तो आंसर देखो यहाँ दिख रहा है फाइव अपान थ्री सिग्मा और यह आ गया फाइव अपान सिक्स सिग्मा। ठीक है, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, potential in a region expression as. देखो पोटेंशियल जो दिया है, पोटेंशियल ये एक्स वाई जेड तीनों का फंक्शन दिया है, six x y minus y plus two y z, ये पोटेंशियल दिया है, एक्स वाई जेड तीनों का फंक्शन है, और इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ रहा है वन वन जीरो पर, देख रहे हो वो पॉइंट दिया है, पॉइंट है वन वन जीरो। अब इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये आएगा पोटेंशियल ग्रेडियंट से, मोर देन वन वेरिएबल है, और जब मोर देन वन वेरिएबल है प्यारे बच्चों तो इसका तीन बार पार्शियल डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में, एक बार वाई के रिस्पेक्ट में, एक बार जेड के रिस्पेक्ट में। पार्शियल डिफरेंशिएशन इसका कर दो तो तीन डायरेक्शन की इंटेंसिटी निकल आएगा, और एक्स डायरेक्शन में आई से मल्टीप्लाई कर दो तो x direction intensity, Y direction E Y में जे से मल्टीप्लाई कर दो तो वाई डायरेक्शन की इंटेंसिटी वेक्टर फॉर्म में आ जाएगा, फिर जेड डायरेक्शन की इंटेंसिटी वेक्टर फॉर्म में आ जाएगा, फिर सबको आपस में मिला लो, वेक्टर फॉर्म में इंटेंसिटी आ जाएगा। तो आओ नेक्स्ट पेज पे इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ हमको पोटेंशियल फिर से लिखना पड़ेगा, और क्या दिया है पोटेंशियल देखो, six x y minus y plus two y z, six x y minus y plus two y z, potential का फंक्शन दिया है, फिर से देख लेते हैं। हाँ, six y minus y plus two y z, six x y minus y plus two y z. अब क्या करो, एक्स डायरेक्शन की इंटेंसिटी फाइंड करो, तो इसका करना पड़ेगा बेटा partial differentiation, minus del V upon del x, differentiation of given function with respect to x keeping y and z constant. तो पार्शियल डिफरेंशिएशन आसान होता है। देखो इसमें x है तो x का डिफरेंशिएशन वन हो गया, सिक्स वाई यहाँ कांस्टेंट है बाहर आ गया, y का डिफरेंशिएशन जीरो हो गया, इसमें x नहीं ये भी जीरो हो गया, बराबर माइनस सिक्स, और y का वैल्यू यहाँ पुट कर दो क्योंकि जो पॉइंट दिया है आप देखो पॉइंट दिया है वन वन जीरो, तो y का वैल्यू वन है, यही वन का वैल्यू यहाँ बेटा पुट कर दो तो आ गया देखो माइनस सिक्स वोल्ट पर मीटर। इस टाइप क्वेश्चन खूब आते हैं एग्जाम में, आसान होते हैं। Minus del V upon del Y, और वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे एक्स और जेड को अब यहाँ पर कांस्टेंट मानना पड़ेगा, तो यहाँ से आएगा माइनस और वाई के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करेंगे तो सिक्स एक्स यहाँ कांस्टेंट हो जाएगा, तो सिक्स एक्स बचा और माइनस वन बचा और यहाँ से प्लस टू जेड बच गया। अब क्या करो, माइनस लगाए रखो और सिक्स इंटू एक्स पॉइंट है वन वन जीरो, तो एक्स का वैल्यू वन, तो सिक्स आ गया, ये आएगा माइनस वन और यहाँ से प्लस टू, जेड का वैल्यू जीरो है तो ये पूरा जीरो हो गया, तो ये आ गया कितना, माइनस फाइव वोल्ट पर मीटर। इसी तरह से जेड डायरेक्शन इंटेंसिटी निकाल लो, जेड डायरेक्शन इंटेंसिटी निकालोगे तो minus del V upon del Z कहोगे, ओके, तो माइनस, अब जेड के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करो, इसमें जेड नहीं है, पूरा कांस्टेंट जीरो हो गया, जेड नहीं है ये भी जीरो हो गया, इसमें जेड है तो बचा टू वाई है ना, तो देखो टू वाई बच गया, माइनस लगाए रखो, माइनस लगाए रखो और y का वैल्यू वन रख दो क्योंकि पॉइंट है वन वन जीरो, तो y का वैल्यू वन रख दोगे तो माइनस टू वोल्ट पर मीटर बच गया। इस तरह से टोटल इंटेंसिटी अगर वेक्टर फॉर्म आप निकालना चाहते हो तो x डायरेक्शन के जो इंटेंसिटी आया उसमें आई कैप से मल्टीप्लाई कर लो, प्लस वाई डायरेक्शन में जो इंटेंसिटी आया उसमें जे कैप से मल्टीप्लाई कर लो, और जो जेड डायरेक्शन में इंटेंसिटी आया उसमें आप के कैप से मल्टीप्लाई कर लो, और ई एक्स का वैल्यू रख दो कितना, माइनस सिक्स आई कैप, उसके बाद से minus five J cap minus two K cap, चाहो तो माइनस कॉमन ले लो तो आ गया प्यारे बच्चों six I plus five J plus two K. ये देखो इंटेंसिटी आ गया वेक्टर फॉर्म में। ऐसे क्वेश्चन थोड़े स्पीड में सॉल्व करने चाहिए क्योंकि एग्जाम में जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो तीन बार पार्शियल डिफरेंशिएशन करना पड़ता है, इसलिए थोड़ा टाइम लगने लगता है, इसलिए इसको स्पीड में सॉल्व करके और क्वेश्चन को क्या करना चाहिए, सॉल्व करना चाहिए। तो आइए देखते हैं कोई आंसर हम लोग को मिला कि नहीं मिला। तो इसमें देखा जाए तो देख लो six I cap, five J cap, two K cap, बाहर माइनस लगा है, आंसर मिल गया।
कभी-कभी वेक्टर फॉर्म ना पूछ के न्यूमेरिकली पूछ देता है, तो नेट इंटेंसिटी अगर मैग्नीट्यूड निकालना चाहते हैं तो रूट ओवर सिक्स का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर से इंटेंसिटी वेक्टर फॉर्म में आ जाता है, सॉरी मैग्नीट्यूड फॉर्म में आ जाता है। ये तो वेक्टर फॉर्म है, क्वेश्चन वेक्टर फॉर्म में ही था इसलिए वेक्टर फॉर्म में हमने इसको सॉल्व किया। Thirty four number question, cell arm of EMF E, external resistance R, internal resistance R है और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस एन आर है। एक सेल को प्लस और माइनस ईएमएफ ई जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस आर है और एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से कनेक्ट कर दिया है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस एन आर है। अब कह रहा है कि then the ratio of the terminal potential difference and EMF, यानी इसका जो टर्मिनल वोल्टेज मिलेगा, क्योंकि इसमें करंट फ्लो होगा, जब करंट फ्लो होगा तो टर्मिनल वोल्टेज मिलेगा, है ना। तो टर्मिनल वोल्टेज और ईएमएफ का क्या पूछ रहे हैं, रेशियो पूछ रहे हैं। तो आप क्या करो, इसमें करंट फाइंड कर लो, और जब करंट फाइंड करोगे तो क्या आएगा, करंट फाइंड करोगे तो E upon internal resistance plus external resistance. Current निकालने का देखो मेथड है किरचॉफ लॉ से, तो ये आ गया ई, यहाँ आर कॉमन हो गया तो वन प्लस एन बच गया, और ये आ गया प्यारे बच्चों करंट। अब ये देखो क्या हो रहा है, सेल डिस्चार्ज हो रहा है, और डिस्चार्जिंग का आप टर्मिनल वोल्टेज का फॉर्मूला लगा दो <clears throat> तो डिस्चार्जिंग के टर्मिनल वोल्टेज का फॉर्मूला क्या होता है, ई माइनस आई आर. देखो E minus I R terminal voltage का फॉर्मूला, ई को ई रहने दो और यहाँ पर आई का वैल्यू रख दो, आई का वैल्यू आया है E upon R one plus N और इंटू आर, आर से आर कट गया, V is equal to E common हो गया और ब्रैकेट में बच गया one minus one upon one plus N. हम्म, अब यहाँ से देखें तो ई इधर लेते आओ और देखो वी और ई का रेशियो निकल के आ जा रहा है और इसका मल्टीप्लाई हो गया तो one plus N minus one upon one plus N, one से वन कट गया प्लस माइनस और ये आ गया N upon one plus N. अब बताओ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से कितना कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ कि कैसे ईएमएफ देखा जाता है और कैसे टर्मिनल वोल्टेज देखा जाता है चार्जिंग के समय, डिस्चार्जिंग के समय टर्मिनल वोल्टेज। तो ये आंसर है N upon one plus N, है ना। तो N upon one plus N, देखो ये ऑप्शन दिया है। Very important question, terminal voltage. जब सेल में करंट फ्लो होता है तो उस समय पूरा ईएमएफ उसका नहीं मिलता सर्किट में, उसका टर्मिनल वोल्टेज मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए 35 नंबर क्वेश्चन करते हैं। बल्ब का क्वेश्चन है, electrical conduction, simple circuit, bulb का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों।
Two electric bulb make made 40 watt 220 volt and 60 watt 220 volt when connected in series. अच्छा, पहले दोनों को सीरीज में कनेक्ट कर दिया, सेम वोल्टेज सप्लाई 220 वोल्ट से, तो इफेक्टिव पावर P1 है, है ना। तो सीरीज में कैसे निकालता है पावर? सीरीज में effective 1 upon P is equal to 1 upon P one plus 1 upon P two, यानी दो बल्ब अगर सीरीज में लगे हैं तो P one P two upon P one plus P two, इसका सीरीज कॉम्बिनेशन होता है एकदम कैपेसिटर के जैसे। तो P1 हो जाएगा 40 और P2 है 60, देखो P one P two upon P one plus P two, forty plus sixty, तो ये आ गया 2400 अपान 100, ये आ गया 24 वाट सीरीज में। अब इन्हीं दोनों को कह रहा है कि पैरेलल में कनेक्ट कर दो, इन्हीं दोनों को कह रहा है कि व्हेन कनेक्टेड इन पैरेलल, तो पैरेलल में डायरेक्ट सम होता है P one plus P two, तो 40 plus sixty is equal to 100, है ना, 100 वाट। अब दोनों सीरीज में और पैरेलल में जो नेट पावर आया उसका रेशियो पूछ रहे हैं, तो ये आ जाएगा 24 upon 100 is equal to 0.24, ये रेशियो आ गया 0.24। ठीक है प्यारे बच्चों, पावर का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पावर, बल्ब का power electrical conduction simple circuit में एकदम से सीरीज और पैरेलल में कैपेसिटर के जैसे सम होता है, और कैपेसिटर का सीरीज पैरेलल रेजिस्टेंस के जस्ट अपोजिट होता है। Question 36, out of the following 4 bulb of making 100 volt 40 watt, 200 volt 40 watt, 100 volt 60 watt, 200 volt 60 watt, किसका हाईएस्ट रेजिस्टेंस है? तो पावर बराबर क्या होता है? वी स्क्वायर बाई आर। हम्म, सब सेम वोल्टेज के डिजाइन रहते हैं, लेकिन यहाँ वोल्टेज अलग अलग कर दिया है, तो रेजिस्टेंस बराबर V square upon P, sorry ये पी है, P square V square upon P. अब हमको रेजिस्टेंस मैक्सिमम चाहिए, हाईएस्ट रेजिस्टेंस चाहिए, किस बल्ब का रेजिस्टेंस हाईएस्ट है, तो इसके लिए वोल्टेज मैक्सिमम होना चाहिए और पावर यहाँ क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। देख लो, अगर रेजिस्टेंस मैक्सिमम चाहिए तो वोल्टेज मैक्सिमम ढूंढो और पावर मिनिमम ढूंढो इस फॉर्मूले से। तो वोल्टेज मैक्सिमम देखो 200 वोल्ट यहाँ है, 200 वोल्ट यहाँ है, ये 100 100 वोल्ट है, इसको काट दो, तो वोल्टेज मैक्सिमम यहाँ यहाँ है। अब पावर मिनिमम हो तो देखो पावर मिनिमम 40 वाट का है, मिल गया आंसर।
ये नहीं मतलब, अ, सेकंड वाला ये है, देखो ये ऑप्शन यहाँ दिया है, यानी सेकंड वाला आएगा, ये बी ऑप्शन सही है। तो देखो आर बराबर V square upon P, R highest चाहिए तो वोल्टेज मैक्सिमम रखो, पावर मिनिमम कर दो, तो voltage maximum power minimum, voltage maximum इन दोनों में है और इन दोनों में पावर मिनिमम इसमें है, बी ऑप्शन सही है। सीधे इसको ऐसे सॉल्व कर लेना था। Question 37, two bulb of power 30 watt 60 watt, ये 30 वाट का बल्ब है, ये 60 वाट का बल्ब है, connected in series, what will the ratio of potential drop across the bulb, है ना। ये बल्ब 30 वाट का है और ये बल्ब 60 वाट का है और दोनों को सीरीज में कनेक्ट कर दिया, कोई वोल्टेज दे दिया, तो देखो इसका अपना रेजिस्टेंस आर वन होगा, इसका रेजिस्टेंस आर टू होगा, और जो इनको वोल्टेज मिलेगा, इसको वी वन वोल्टेज मिलेगा, इसको वी टू वोल्टेज मिलेगा, क्योंकि सीरीज में वोल्टेज डिवाइड हो जाता है। तो रेशियो ऑफ पोटेंशियल ड्रॉप यानी वी वन और वी टू का दोनों का क्या पूछ रहे हैं, रेशियो पूछ रहे हैं। तो प्यारे बच्चों जिस रेशियो में इनका रेजिस्टेंस होगा उसी रेशियो में वोल्टेज डिवाइड होगा, क्योंकि सीरीज में करंट दोनों में क्या होगा, सेम होगा, और करंट सेम होगा तो V बराबर I R से वोल्टेज रेजिस्टेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डिवाइड होगा। ठीक है, अब इनका रेजिस्टेंस कैसे हम देखेंगे, तो पावर बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर बाई आर। तो जो आर होगा वो देखो पावर के क्या हो गया, इनवर्सली हो गया। इसका मतलब आर वन और are to का जो रेशियो होगा इनके पी टू और पी वन का रेशियो होगा। हम्म, अब पी टू और पी वन मतलब ये आ गया 60 और ये क्या आ गया 30, यानी क्या आ गया टू इस टू वन। तो जो वोल्टेज सीरीज में डिवाइड होगा इनके रेजिस्टेंस के रेशियो में डिवाइड होगा, और रेजिस्टेंस का रेशियो ऑलरेडी कितना है टू इस टू वन, ये वोल्टेज इस रेशियो में डिवाइड होगा और आंसर होगा टू इस टू वन। अब ये ना सोचना कि यहाँ पर दोनों का वोल्टेज कैसे सेम कर दिया, अरे जब वो बने होंगे दोनों बल्ब, अ, 30 वाट और 60 वाट के, तो दोनों एक ही वोल्टेज के लिए डिजाइन हुए होंगे, तो वहाँ से ना हम रेजिस्टेंस का रेशियो देखेंगे। ये थोड़ा है कि बाद में सीरीज में जोड़ दोगे तो उनका रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा, रेजिस्टेंस तो एक बार बन गया तो बन गया। 38, स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चन है। Statement 1, in a balance Wheatstone bridge if cell and galvanometer arm are interchange reading of galvanometer remains unchange. तो प्यारे बच्चों व्हीटस्टोन ब्रिज में एक डायगोनल के क्रॉस गैल्वेनोमीटर लगा देते हैं, एक डायगोनल के क्रॉस सेल लगा देते हैं और नल डिफ्लेक्शन लेंथ मान लो मिल गया, बैलेंस है। अब अगर हम क्लास में पढ़ाते हुए बताए थे कि गैल्वेनोमीटर और सेल के पोजीशन को इंटरचेंज कर दो, तो जिस तरह से पहले गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन दे रहा था उसी तरह से बाद में भी नल डिफ्लेक्शन देगा। ओके, इसका मतलब ये बताना चाह रहा है कि स्टेटमेंट यहाँ क्या हो गया, सही हो गया। और for a balance Wheatstone bridge current detected by the galvanometer is zero. तो है जो बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज होगा तो जो करंट डिटेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में वो जीरो ही तो होगा प्यारे बच्चों। बैलेंस वाले में गैल्वेनोमीटर क्या देगा, जीरो ही रीडिंग देगा। तो इस हिसाब से statement 1 is true and statement 2 is also true. कौन सा ऑप्शन सही है? A option. दोनों ऑप्शन, दोनों स्टेटमेंट इसमें क्या है, करेक्ट है। 39 नंबर क्वेश्चन, बहुत अच्छा किरचॉफ लॉ का क्वेश्चन है, एक लाइन में सोल्यूशन आप कर सकते हो। किरचॉफ लॉ का क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि सर्किट है, इधर से करंट 1 एम्पियर आ रहा है, इधर से 2 एम्पियर आ रहा है, इधर से 3 एम्पियर जा रहा है और ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। तो इसमें लगा दो प्यारे बच्चों आप, अम, चाय नाश्ता मेथड, किरचॉफ लॉ का केवीएल लगा दो, Kirchhoff's voltage law, second law, चाय नाश्ता मेथड। इसमें ए पॉइंट से चलिए, अब बी पॉइंट पे चल के रुकिए। तो क्या मेथड बताए थे, जहां से चलिए वहां का पोटेंशियल लिख लीजिए। अब यहां से 3 एम्पियर का करंट जा रहा है, करंट का आप डायरेक्शन में हो तो माइनस रखो, और 2 इंटू थ्री कितना आ गया, 6 आ गया। आगे बढ़ो तो ये देखो प्लस है, इधर माइनस है, तो हायर से लोअर जा रहे हो तो माइनस थ्री रख दो, किरचॉफ लॉ लगा रहे हैं। अब आगे बढ़ो तो इसमें करंट देखो इधर से आ रहा है 3 एम्पियर, इधर से आ गया 1 एम्पियर, तो यहाँ तो 4 एम्पियर ना हो गया, तो माइनस फोर इंटू वन फोर हो गया। ये देखो minus plus lower to higher plus two हो गया। अब आगे बढ़ो तो इधर से 4 आ रहा था, इधर से 2 आ गया, मिलके इसमें तो 6 आ गया ना, यहाँ तो 6 एम्पियर हो गया और यहाँ 4 एम्पियर हो गया। तो इस तरह से ये हो गया माइनस सिक्स इंटू वन। अब बी पॉइंट पर रुकना है तो हमने चाय नाश्ता मेथड बताया था कि बी पॉइंट पर रुकना है तो इक्वल करके वहां का पोटेंशियल लिख दो। अब यहां से आ गया वी ए और ये आ गया 6 और 3 मिलके 9, और 9 और 4 13, और 13 और 6 19, तो आ गया माइनस नाइनटीन और plus two is equal to B point का पोटेंशियल। तो इस तरह से ए पॉइंट का पोटेंशियल माइनस बी पॉइंट का potential is equal to minus seventeen, और उधर गया तो कितना आ गया 17 वोल्ट आ गया। ए और बी के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस जो यहाँ पे आंसर दिख रहा है। कैसे सॉल्व हुआ? किरचॉफ लॉ से। कैसे? यहाँ पे करंट है 3 एम्पियर, यहाँ पे करंट है 3 और 1 मिलके 4 एम्पियर, यहाँ पे करंट है 2 और 4 मिलके 6 एम्पियर। ए से चलो कहाँ जाकर रुक जाओ, बी पे रुक जाओ। चाय नाश्ता method, Kirchhoff law, Kirchhoff second law, KVL, कुछ भी कह लो। Kirchhoff first law is based on charge conservation, Kirchhoff second law is based on energy conservation. 40 number question, the time taken by a heater to heat some quantity of water is 15 minute, है ना। तो इसमें आप क्या लगाओगे फॉर्मूला? और फिर कह रहा है कि now length of the heating coil is reduced to 1/3 of initial, then what will be new time taken by the heater to heat same quantity of water. एकदम सिंपल क्वेश्चन, लेकिन कई बच्चे इस क्वेश्चन में उलझ गए होंगे, क्या करें हम, टाइम कैसे निकालें। तो यहाँ पर भाई हीटिंग कॉइल पहले लेंथ कुछ है, बाद में लेंथ 1/3 रिड्यूस कर दिए, लेंथ 1/3 कर दिए। आ, क्या कह रहा है, reduce to 1/3, reduce by नहीं, रिड्यूस टू 1/3, 1/3 कर दिए। बड़ा अंतर होता है reduce by, reduce to. By मतलब 1/3 कम करो और टू मतलब वहाँ तक पहुँचा दो। लेकिन अब देखो एच बराबर हम लगावें क्या, आई स्क्वायर आर टी लगावें कि V square upon R into T लगावें। तो प्यारे बच्चों, आप कहीं भी जब ये प्रैक्टिकल कर रहे होगे तो एक बोर्ड रखे होगे सप्लाई देने के लिए, तो चाहे हीटर बड़ा हो चाहे छोटा हो उसका कॉइल, आप वोल्टेज जो पहले दे रहे थे वही वोल्टेज बाद में तो दोगे, बोलो। इसलिए हीटिंग, हीट एनर्जी का V square upon R into T formula आपको लगाना ही पड़ेगा। और यहाँ पे हीट एनर्जी एच वन मान लो प्रोड्यूस हुआ, अब बाद में heat energy H two, voltage वही दोगे, रेजिस्टेंस आर डैश हो जाएगा, टाइम टी डैश हो जाएगा। ये हो गया फर्स्ट इक्वेशन, ये हो गया सेकंड इक्वेशन। जितना आप सेम अमाउंट ऑफ वाटर पहले आप हीट कर रहे हो उतना ही बाद में भी आपको उतना ही हीट करना है। यानी जितनी हीट एनर्जी आप पहले इक्वेशन में प्रोड्यूस कराए हो उतनी हीट एनर्जी दूसरे इक्वेशन में आपको प्रोड्यूस कराना है। इसका मतलब पहले केस की हीट एनर्जी और दूसरे केस की हीट एनर्जी बराबर कर देना है, है ना। तो ये आ गया वी स्क्वायर अपान आर, और टाइम 15 मिनट दिया हम रख लेंगे, और यहाँ हो जाएगा V square upon R dash, और टाइम टी डैश क्या करना है फाइंड। वी स्क्वायर से वी स्क्वायर कट गया, आर डैश इंटू टी बराबर कितना आ गया आर इंटू टी डैश। अब रेजिस्टेंस पहले कितना था R into T dash find करना है, टाइम कितना था 15 मिनट। अब बाद का रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा, हीटिंग कॉइल का लेंथ 1/3 कर दिए तो रेजिस्टेंस भी 1/3 हो जाएगा, because resistance directly proportional to length of wire. तो हो जाएगा आर अपान थ्री, आर से आर कट जाएगा, और बाद में टाइम आ जाएगा कितना, 5 मिनट का समय लगेगा।
भाई ये सोचो ना कि हीट एनर्जी का हम कौन सा फॉर्मूला लगावें, आई स्क्वायर आर टी लगावें कि V square upon R T लगावें। तो जो वोल्टेज आप पहले दोगे वही वोल्टेज बाद में दोगे, करंट तो चेंज हो जाएगा। देखो पांच मिनट का समय आ गया, बोलो। 41 नंबर क्वेश्चन, 20 वोल्ट की सप्लाई है, यहाँ पर 200 और 100 ओम के दो रेजिस्टेंस हैं, यहाँ 200 ओम का रेजिस्टेंस है, वोल्टमीटर की रीडिंग पूछ रहा है, तो ये दोनों को पैरेलल में आप जोड़ लो, हम्म, पैरेलल में कर लो। तो जब पैरेलल में कनेक्ट करोगे तो सेल अपने स्थान पर है प्लस माइनस 20 वोल्ट का, ठीक, और ये दोनों पैरेलल मिलकर एक रेजिस्टेंस हो जाएंगे, और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस पड़ा रहेगा कितना, 200 ओम का, और इन दोनों को पैरेलल में कनेक्ट कर लो तो पैरेलल में हो जाएगा R one R two upon R one plus R two, है ना। तो ये आ गया two hundred into hundred upon three hundred, ये डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, टू हंड्रेड अपान थ्री, तो ये पूरा आ गया टू हंड्रेड अपान थ्री ओम। अब ये जो 20 वोल्ट है, हम्म, ये 20 वोल्ट अब दो पार्ट में देखो डिवाइड हो जाएगा, we one और we to. और इसको जितना वोल्टेज मिलेगा वही ये रीडिंग देगा। और we one we to या तो करंट मेथड से निकालो चाहे रेशियो मेथड से निकाल लो। तो we one we to का रेशियो सीधे सीधे रेजिस्टेंस का रेशियो two hundred upon three ratio two hundred, two hundred से टू हंड्रेड कट गया, one upon three is to one is equal to one is to three का रेशियो आ गया। We to हम लोग को फाइंड करना है, we to का रेशियो है थ्री अपान दोनों का सम फोर इंटू टोटल वोल्टेज ट्वेंटी, ये आ गया कितना फाइव इज इक्वल टू कितना आ गया प्यारे बच्चों पंद्रह वोल्ट। तो इसको मिल रहा है पंद्रह वोल्ट, इसको जब पंद्रह वोल्ट मिल रहा है तो इसको पंद्रह वोल्ट मिल रहा है, जब फिफ्टीन वोल्ट मिल रहा है तो यही तो इसकी रीडिंग है पंद्रह वोल्ट। देखो फट से रेशियो मेथड से डिवाइड कर लो, चाहो तो करंट मेथड से भी सॉल्व कर सकते थे। 42 में क्या कह रहा है, An electric kettle takes 4 ampere current at 220 volt. How much time will it take to increase the temperature of 1 kilogram water from इतना टू इतना, इतना से इतना टेम्परेचर बढ़ाने में 220 वोल्ट का सप्लाई है, 4 एम्पियर का करंट है, कितना समय लगेगा। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्शन सिंपल सर्किट में प्यारे बच्चे इसका हम ट्रिक बताए थे, है ना। हीट एनर्जी जो प्रोड्यूस होता है होता है work done upon time. Heat energy को लिख दो एम एस डेल्टा टी और वर्क डन को लिख दो पावर इनटू टाइम, ठीक है।
यहाँ से थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, इसको सही चलते हैं। हम्म, heat energy is equal to, heat energy is equal to power into time, power is equal to energy upon time, तो energy is equal to power into time. अब पावर को लिख दो M S delta T, heat energy को, हीट एनर्जी से टेम्परेचर बढ़ रहा है तो एम एस डेल्टा टी। अब पावर को लिख दो voltage into current into time, ये आएगा किसमें, जूल में। लेकिन यहाँ पे मास 1 किलोग्राम दिया है तो M S delta T voltage into current into time, और यहाँ क्या करो 4200 से डिवाइड करके इसको किलो कैलोरी में बदल लो, एम के एस में बदल लो प्यारे बच्चों, एम के एस में, किलो कैलोरी में। अब 1 के जी यहाँ रख दो, वाटर का स्पेसिफिक हीट 1 रख दो, डेल्टा टी का वैल्यू 80 डिग्री सेल्सियस रख दो, 100 माइनस 20, वोल्टेज दिया है, करंट दिया है, टाइम पूछ रहा है, सब तो दे दिया, बोलो। तो मास रख दो 1 के जी, वाटर का स्पेसिफिक हीट 1, डेल्टा टी का वैल्यू हो गया 100 माइनस 20 is equal to power के स्थान पर, देखो पावर के स्थान पर वोल्टेज इंटू करंट 220 और 4 रख दो, हम्म, यहाँ रख दो 220, करंट रख दो 4, टाइम फाइंड करना है अपान 4200, तो यहाँ से टी आ गया 80 इंटू 4200 अपान 220 इंटू 4। ये आंसर आएगा किसमें, सेकंड में, लेकिन आंसर पूछ रहा है मिनट में, तो 80 इंटू 4200 अपान 220 इंटू 4 और 60 से डिवाइड करके इसको किसमें बदल लो प्यारे बच्चों, मिनट में, है ना। ये कट गया, हम्म, इससे ये कट गया, देखो 70 आ गया, ओके, इससे ये कट गया। अब इसको सॉल्व कर लो, 6.3 मिनट के आसपास ये आंसर आ जाएगा, सॉल्व कर लेना ये। तो ये ट्रिक अगर आइडिया है तो बड़ा आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। क्लास में ये सब ट्रिक बताया गया है, एमकेएस में, सीजीएस में सब बताए थे। ऐसे स्पेसिफिक हीट, वाटर का स्पेसिफिक हीट चाहे सीजीएस में रखना हो चाहे एमकेएस में, दोनों में 1 होता है। क्वेश्चन 43, 43 number question, you have two wires of same material with mass ratio one is to two. दो वायर हैं, सेम मटेरियल हैं, तो दोनों की रेजिस्टिविटी सेम होगा, लेकिन उनका मास रेशियो, देखो मास का रेशियो दिया है वन इज टू टू और लेंथ रेशियो, लेंथ रेशियो दिया है टू इज टू थ्री। तो resistance of first wire R one R है, तो दूसरे वायर का रेजिस्टेंस क्या करना है, फाइंड करना है। तो आप लगा दो formula, R is equal to rho into L upon A. Area का इंफॉर्मेशन नहीं दिया है, है ना, मास दिया है, तो लेंथ से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, लेंथ से नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो आ गया रो इंटू एल स्क्वायर और एरिया इंटू लेंथ प्यारे बच्चों वॉल्यूम आ गया। तो इस तरह से resistance is equal to rho into L square upon volume आ गया। और density is equal to mass upon volume होता है, तो volume is equal to mass upon density रख दो, तो हो जाएगा रो एल स्क्वायर, वॉल्यूम के स्थान पर मास अपान डेंसिटी लिख दो। अब सेम वायर के लिए रो और डेंसिटी दोनों सेम हो जाएँगे। इस तरह से जो रेजिस्टेंस हो जाएगा वो एल स्क्वायर और एम का रेशियो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो इस तरह से दोनों रेजिस्टेंस के वायर के रेजिस्टेंस का रेशियो ये आ जाएगा L one square upon M one, ratio L two square upon M two. अब, अब देखो ना लेंथ कितना दिया है, देखो इसका लेंथ दिया है टू और थ्री, अब मास दिया है वन और टू, है ना, तो इसका लेंथ रख दो टू, तो टू का स्क्वायर फोर, अब मास रख दो वन, और यहाँ रख दो थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, अब मास रख दो वन टू है तो यहाँ टू रख दो, है ना। तो इस तरह से four is to nine upon two आ गया रेशियो। थोड़ा एक सेकंड देखते हैं, एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ mass one is to two दिया है, टू इज टू थ्री दिया है, तो टू का स्क्वायर फोर हो गया अपान वन हो गया, थ्री का स्क्वायर नाइन अपान टू हो गया, हाँ ठीक है। तो ये आ गया four upon one ratio nine upon two. तो इस तरह से यहाँ से देखें तो इसका एलसीएम आ गया टू, और जब एलसीएम टू आ गया तो एट, एट और नाइन का रेशियो आ गया। तो इस तरह से R one upon R two का वैल्यू आ गया eight upon nine, R one का वैल्यू are दिया है, आर टू फाइंड करना है बराबर एट अपान नाइन, तो यहाँ से are to का वैल्यू आ गया nine R upon eight, nine R upon eight, ये ओके। आर बराबर rho into L by S है। Forty four number question, ये थोड़ा सा मिट मिट के यहाँ पर आया है, यहाँ सही आ नहीं रहा है। If an experiment the three microscopic latex spheres are spread, चलो ठीक है, मतलब थ्री स्फेयर हैं, इस पे देखो पहले वाले पे प्लस थ्री ई चार्ज है, दूसरे वाले पे प्लस फाइव ई चार्ज है, तीसरे वाले पे माइनस थ्री ई चार्ज है। हम्म, अब क्या कह रहा है कि उन सबको कांटेक्ट में लाया, फिर अलग-अलग कर दिया, तो कौन सा चार्ज इसमें पॉसिबल है? तो चार्ज प्यारे बच्चों कंजर्वेटिव होता है, सबका सम, सम कर लो तो ये कट करके फाइनल चार्ज देखो फाइव ई आएगा, यानी टोटल फाइव ई चार्ज है। तो आंसर में फाइनली जिसमें फाइव ई चार्ज होगा वही आंसर होगा। तो आप देख रहे हो कि ये देखो five E, five E minus four E मिलके फाइव ई टोटल नहीं है, और ये देखो सिक्स ई, सिक्स ई या माइनस सेवन मिलके ये टोटल फाइव ई है, तो पॉसिबिलिटी इसकी है। ये भी देखो फाइव ई नहीं है, और यहाँ देखो माइनस फोर ई है, प्लस थ्री पॉइंट फाइव ई है, प्लस फाइव पॉइंट फाइव ई है, तो ये भी फाइव ई आ जाएगा। देखो लेकिन यहाँ प्यारे बच्चों पॉइंट में चार्ज दिया है, किसमें दिया है? पॉइंट में। और चार्ज होता है वो क्वांटाइज्ड होता है, होता है ना, क्यू बराबर एन ई, तो क्यू बराबर E, two E, three E, four E, five E, six, इस तरह से होता है। ये नहीं कि थ्री पॉइंट फाइव ई, ये नहीं कि तो फोर पॉइंट फाइव ई। इसलिए इसका तुम सम कर लो तो फाइव ई आ जा रहा है, इसका सम करो तो फाइव ई आ जा रहा है, लेकिन ये पॉसिबिलिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी इसकी है क्योंकि यहाँ पॉइंट लगा दिया है और पॉइंट में चार्ज पॉसिबल नहीं होता। ये लास्ट क्वेश्चन है 45। If an electric dipole is placed at origin O on the x-axis and, and electric field due to dipole at a point P is parallel to y-axis, then find out angle theta for the line OP, है ना, x-axis. अब देखो डाइपोल का ये जनरल पॉइंट का पोजीशन है, है ना, P पॉइंट जनरल पोजीशन पर है, वो एंगल बताना है, एंगल थीटा है, है ना, और जिस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड है वह वाई एक्सिस के पैरेलल इलेक्ट्रिक फील्ड है ना। ये डाइपोल का क्वेश्चन है। देखो डाइपोल, डाइपोल में एक तरफ माइनस क्यू चार्ज होता है, एक तरफ प्लस क्यू चार्ज होता है। हम्म, ये लेंथ एल है, लेंथ एल है, डाइपोल मोमेंट पी है, और एक जनरल पॉइंट का ये नाम ले रहे हैं, यानी जनरल पॉइंट ये कहीं यहाँ पर है, पी पॉइंट जो यहाँ से थीटा एंगल पर है, और यहाँ का इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड कह रहा है वाई एक्सिस के पैरेलल है, वाई एक्सिस के पैरेलल है कि मतलब डाइपोल मोमेंट से 90 डिग्री पर है। तो यहाँ पर जो फाई आएगा ई और पी के बीच एंगल कितने डिग्री हो जाएगा, 90 डिग्री। अब किसी भी पोजीशन पर ई और पी के बीच का जो एंगल का फॉर्मूला होता है वो होता है फाई बराबर थीटा प्लस, इलेक्ट्रिसिटी में फॉर्मूला बताया गया है tan inverse Tan inverse half tan theta. देखो फाइव बराबर theta plus tan inverse half tan theta. अब फाइव यहाँ का वैल्यू दिए हैं कि यहाँ का इलेक्ट्रिक फील्ड डाइपोल से वाई एक्सिस पर है, मतलब डाइपोल मोमेंट और ई के बीच एंगल 90 है, तो इसको आप रख दो 90 is equal to theta plus tan inverse half tan theta. Okay, अब थीटा को इधर लेते आओ, तो इधर लेते आओगे तो हो जाएगा 90 माइनस थीटा बराबर tan inverse half tan theta. और ये tan inverse है ना, इधर आकर के tan बन जाएगा, उधर इनवर्स है तो इधर आकर सीधा हो जाएगा tan 90 minus theta is equal to half tan theta. और tan 90 माइनस थीटा होता है cot theta is equal to half tan theta. Cot theta को लिख सकते हो वन अपान tan theta, जैसे लग रहा है हम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे हैं। <laughs> हाफ tan theta, टू इधर लेते जाओ, tan theta इधर लेते आओ, तो हो जाएगा tan square theta. Tan square theta is equal to two, root ले लो, tan theta बराबर रूट टू, ये थीटा का वैल्यू आएगा। देखो tan theta बराबर रूट टू है ना, तो tan theta is equal to root two ये ऑप्शन मिल गया। इसके लिए ये फॉर्मूला आप लोगों को क्लियर याद रहना चाहिए। एट जनरल पोजीशन पर एंगल देखना डाइपोल का। डाइपोल में होता क्या भाई, एक एक्सियल पोजीशन होता है, एक ब्रॉड साइड पोजीशन होता है, एक जनरल पोजीशन होता है, है ना। तो इस तरह से प्यारे बच्चों देखा जाए तो आज के वीडियो में 15 क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद से टेस्ट नंबर 15 का पूरा 45 क्वेश्चन हमने सॉल्व करा दिया। अब ये तीनों वीडियो आप देख करके इसका एनालिसिस कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों मित्रों में शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं उनको भी, अ, इसका बेनिफिट मिले, क्योंकि क्वेश्चन तो सामने आ ही जा रहा है, आप उसको क्वेश्चन को देखिए, समझिए। इतने अच्छे से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप 45 क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए तो पूरी इलेक्ट्रिसिटी आपके सामने से गुजर जाती है, है ना। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं इलेक्ट्रिसिटी, जेई एग्जाम के लिए, नीट एग्जाम के लिए, और खूब क्वेश्चन इससे आते हैं। मॉडर्न फिजिक्स है, इलेक्ट्रिसिटी है, मैग्नेटिज्म है, है ना, मैकेनिक्स है, ये सब इंपॉर्टेंट सेक्टर्स होते हैं, इंपॉर्टेंट रोल रखते हैं सिलेक्शन के लिए। अब बाकी हीट, लाइट और साउंड होता है, है ना, इससे थोड़े क्वेश्चन कम आते हैं, लेकिन मॉडर्न इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, मैकेनिक्स से क्वेश्चन खूब ज़बरदस्त आते हैं। जो भी नए बच्चे हैं चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन उनको तुरंत मिले और उसका उनको बेनिफिट मिले। ठीक है प्यारे बच्चों, अब आगे इंफॉर्मेशन अगले टेस्ट का कल दे दिया जाएगा। क्या सिलेबस होगा 16 नंबर टेस्ट का, 60 नंबर टेस्ट जिसका कि क्या सिलेबस होगा, डेट होगा, टाइमिंग होगा, कल ये सब बता दिया जाएगा, उसको आप लोग देख लीजिएगा और उसी हिसाब से अगले टेस्ट की आप तैयारी कीजिएगा। Thank you प्यारे बच्चों, जय हिंद।